यहाँ पर हमको ये गिवन है और इसको हमको सिंप्लीफाई करना है। सिंप्लीफाई करने का मतलब है कि ये जो हमको ब्रैकेट्स गिवन है, इसको हमको सॉल्व कर देना है। यहाँ पर हमारे पास है x into x minus three plus two. अब x यहाँ पर इस पूरे ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है तो यानी कि इसकी हर टर्म के साथ मल्टीप्लाई होगा। तो ये हो जाएगा x into x, यहाँ पर माइनस का साइन है तो माइनस थ्री के साथ करेंगे तो ये हो जाएगा x into three plus two. X into x का मतलब होता है x स्क्वायर, माइनस का माइनस आ जाएगा, x इंटू थ्री मतलब थ्री एक्स प्लस टू, यानी कि इसको सिंप्लीफाई करके हमको मिल जाएगा ये। इतना नोट कर लेते हैं। अब हमसे बोल रहे हैं कि x की जगह पे वन पुट करके इसकी वैल्यू निकालनी है। यहाँ पर x की जगह पे वन रखेंगे तो ये हो जाएगा वन का square minus sign as it is, three x है यानी three into one plus two, one का स्क्वायर वन ही होता है, minus sign as it is, three one ज़ा थ्री प्लस टू। अब जब भी हमारे पास ऐसी इक्वेशन आती है तो पहले हम एडिशन का काम कर लेते हैं। यहाँ पर हमारे पास वन और टू ऐड हो रहे हैं तो पहले हम इन दोनों को ऐड कर लेते हैं, फिर इसमें से हम थ्री सब्ट्रैक्ट कर देंगे। वन प्लस टू हो जाएगा थ्री माइनस थ्री और थ्री माइनस थ्री हमारा आ जाएगा ज़ीरो। इसको नोट कर लेते हैं। X की जगह पे हमने वन पुट करके इसको सॉल्व किया तो आंसर हमारा आ गया ज़ीरो।